यूपी के सीतापुर में एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें तीन लोग मौझूद है पहले जो सामने बैठा है दूसरा वो जो सामने बैठे शक्त से बात कर रहा है तीसरा वो जो चुपचा वीडियो बना रहा है वीडियो 24 सेकंड का है वीडियो में सामने बैठे शक्त से लेंदेन की बात हो रही है वीडियो में कहा जा रहा है कि दरोगा जी को पैसे दे दो मैं एतने रुपए में काम नहीं कर पाऊंगा लकडी के ठेकेदार और सामने बैठे इस शक्स के बात्चीत कैई वीडियो वहीं बैटे तीसरे शक्स में बना लिया और शोशल मीडिया में वायरल कर दिया और अब ये वीडियो शोशल मीडिया में उच्छाल मार रहा है वाइरल वीडियो के बाद से पुलिस महकमे की किरकरी हो रही है अगर ये वीडियो सही है और इसमें कोई छेरचाड नहीं की गई है तो ये साफ हो जाता है कि लकडी माफियाओं से पुलिस वालों की साथ कांट रहती है पुलिस वालों पर अकसर ये आरोप सामने आते हैं कि पुलिस वाले लकडी की ट्रॉलियों से और ठेकेदारों से वसूली करते हैं क्या इस वीडियो के बाद ये मान लिया जाए वाइरल वीडियो यूपी के सीतापुर के थाना रामपुरकला का बताया जा रहा है वीडियो में जो शक्स नजर आ रहा है कुथाना रामपूरकला के हलका नम्बर तीन में तैनाथ कैलाश नाम के सिपाही का बताया गया है सिपाही पर लकडी ठेकेदार से पेड काटने को लेकर चर्चा हो रही है जिसका वीडियो बनाया जा रहा है जब बात नहीं बनी तो वीडियो वाइरल कर दिया गया वीडियो में खास बात ये भी है कि दरोगा जी भी पेड कटान का पैसा लेते हैं जैसा वीडियो में सिपाही ने बताया मैं इतने पैसे में काम नहीं करवा पाऊंगा दरोगा जी से बात कर लो जो भी हो खबर देखने के बाद अब पुलिस अदिकारी इस पूरे मामले की गंबीरता से जाच करेंगे वाइरल करने से पहले वीडियो में छेरचाड हुई या नहीं इसकी भी बड़ी बारीकी से जाच की जाएगी रामपूर कला से जितेंद्र मिश्रा के साथ ब्यूरो रिपोर्ट स्टार निव्स अब पांस अखम दे दिये भाई चल तेरे लिए इतना कर दो नहीं पता है अब दो हजार में ने कटवादे ना वो तरह प्री में कटवादे प्री में कटवादे ना चलो ठीट या चेकिन